हलो फ्रंट्स आज हम बनाने जा रहे हैं नियोडी जायन का फ्लावर पाट इसे बनाने के लिए दागा हमने चूडी ली चार इंची टेप लाइटर सीजर दागा हमने ग्रीन कलर का याध हल अची पिंक कलर के तीन अची यह हमारी तीन इंची की हमने चार चूडी ली चारो को जायंट कर लिये यह देखे फ्रन एह हमने दागा काटा एक धागा हमारा डेवन मिटाती इसको ऐचे करके एक डावल पॉल के टोटल दागे 24 है यह फसा आए इसी तरह हम सभी धागे फसा लेंगे कि अ कि यह देखिए फन जैसे हमारे सभी धागे फस लेंगे अब हम यह दागा लेंगे चाहे तो काट लें नहीं हम ऐसे रख लेंगे ठीक एक धागे में पहले हम गाठ लगा के बान लेंगे ऐसी यह देखिए जैसे इसमें गाठ लगा दिये इसको आईसी रखे ठीक इसके अंदर यह दोनों डाल दिये यह हो गया फिर इसको इसको में ऐसे नीचे साइड भुमाना फिर दूसरा लेंगे फिर इसमें डाल देंगे अब यह पहली बार है यह हमारे धागे टाइट भी करते जाएंगे और बराबार इसको ऐसे हमें नीचे साइड इसको घुमारा है यह ऐसे इसी तरह हम यह राउंड कंप्लीट करेंगे पहले करेंगे अब यह अब यह अब यह अब यह अब यह वाले में भी करेंगे कि इसमें से सुरू किये थे इसको हम यह नीचे से लाके इस धागे को यहीं हमें इस्टिक करना है कि देखे हो गया अब हाँ फिर यह राउंड दूसरा राउंड हमारा कर लाएगा फिर स्यामें करना है कि यह देखें इसी तरह हम दूसरा भी कंप्लीट करेंगे कि डियाइन हमें सेम ही रखनी ऐसी कि यह देखें फंड जैसे हमारा दूसरा राउंड यहां तक पूरा हुआ अवे धागा हम यहां कट करेंगे यह ऐसी अब हमें दूसरा क्लार जॉइंट करना है इसको लेके दोनों को यह ऐसी यह अच्छिस कर देंगे डियाइन हमें वही बनाना है इस कलर से हम दो राउंड करेंगे फिर इसके बाद वापस पिंक कलर जोड लेंगे कि देखें यह अच्छिए यह हम बना लेते हैं पूरा पिंक जोडने के बाद हम यहां से टोटल 5 इंच तक से हम बना लेंगे कर दो राद हमे यह अच्छिए टोड़को अच्छिए यह यह देखें पर इतना वन गया है यह कि यहां भी हम दो राउंड ग्रेन का लगा लिया ठी अब हम यह देखें जैसे हम दो धागे साथ में ले रहे थे इसको ऐसे कर रहे थे अब हम इसके एक धागा करेंगे एक कर लिए फिर इसी के एक और जो बचा उसे कर लिए ठीक यह दो हो गया अब अंगला वाला हम दोनों करेंगे लब एक छोण के ठीक फिर इसको एक करेंगे अलाग करके अब दो बार करेंगे हम यह ऐसे अब इसको दोनों लेंगे जैसे हम बना रहे हैं इसको इस राण पूरा कर लेंगे हम बार दे हैं यह देखें प्रण जैसे एक राण हो गया अभी हमें दो राण सेम बनाना है जहां पर हम एक भागा ले रहे तो वहाँ एक ही लेंगे जहां दो था वह हम दो ही लेंगे इसी तरह हम दो राण और बना लेंगे सेम यही रिपीट करते हुए यह देखें प्रण जैसे हमारा सात राण बना लिए है ठीक अब हमारे जो दो धागे हैं उनको भी हम अलग करेंगे बाकि बनाएंगे इसी तरह है उनको भी हम अलग कर लेते हैं तो पूरे धागे हमारे सिंगल हो जाएंगे ठीक इसी तरह हम पंदर राण इसको कंप्लीट करेंगे एले के फंद जैसे पहले यहां सात राण बना है फिर हम जब हम प्रण करेंगे हम सिंगल फागे मानाने लगये तो हमा दस राण न इसके बाद हम दो-राण ग्रीन लगाए फिर दो रॉर्व्ण पिंग फिर ग्रीन अब यहां हमारा पांच राउंड बन गया, अब हम जैसे छठमे में आ गए, अब हम धागे को दो लेंगे, यह देखें, जैसे एक साथ दो ले लिए, ठीक, अब अंगले वाले को एक ही लेंगे, यह ऐसे, फिर अंगला वाला दो लेंगे, अब हमें इसी तरह बनाना, इसको हम पांच बना लेंगे ऐसी पहले दो फिर एक फिर दो क्योंकि हमें धागे कम करने हैं इसलिए ऐसे बनाना पड़ेगा यह देखे प्रण जैसे हमारा यह पांच राउंड बनने के बाद अब हमें बनाना तो सेम उसी तरह तरह इसे ध्यार रखना कि हमारा आयसे आए अब अंदर ना जाए यह देखे बना हम वही रहे हैं पर इसको हम ऐसे रखेंगे जिससे अंदर साइड हमारा नहीं जाए इसे हम दो लेयर बना लेंगे यह देखे प्रण जैसे अब हो गया इसको हम इधागा कट कर देंगे इसको अंदर जोड़ेंगे इसमें अब हम यह देखे चार इंच की रिंग इन धागों में फसाएंगे यह ऐसे यह ऐसे इसी तरह हम एधागों रिंग इधागे इस रिंग में सभी फसा देते हैं यह देखे प्रण यह हमारी रिंग फस गई आब यह हम ग्रीन माला धागा लेके इसमें पहले गांट लगा देंगे आचे डियाइन हम वही बनाएंगे यह ऐचे यह ऐचे लेकिन इस बार हम सिंगल धागें से एक एक धागें बनाएंगे यह देखे यह दो राउंड हम बना लेते हैं ग्रीन से फिर आँगे बताते हैं है यह देखे हमारा दूसरा हो गया है इसे यह हम यहीं कट करके दूसरा कलर जोड़ेंगे अब इसे अब इस धागे को हम ऐसे कर लें दो पराद फिर इसको ऐसे करते हैं अब हर उसमें हर धागे हम ऐसे कर लेंगे इसी तरह हम तीन राउंड बना लेते हैं अब अब इस धागे को हम इतना कट करेंगे इसको ऐसे करके यहां पीछे अटाइच कर देंगे यह ऐसे अब इस धागे जितने हमारे हैं इनको भी हम यहीं कट करके यहीं जॉइंट कर देंगे वासे से ठीक यह देखे फ्रेंट्स हमारा फ्लावर पार्ट कंप्लीट है झाल